LM technical में आप सभी का स्वागत है। एक और New vacancy आ चुकी है, Merchant Navy 2023 की बम्पर भर्ती आ चुकी है। अभी आपको संपूर्ण जानकारी दे रहे हैं, कितना पोस्ट आया है, किसमें कितना पोस्ट है, क्या क्वालिफिकेशन है, अभी आपको संपूर्ण जानकारी हम बता रहे हैं। Merchant Navy 2023 की भर्ती आ चुकी है। अब टोटल पोस्ट आपको हम बता दें तो इसमें टोटल पोस्ट 1836 इसमें टोटल पोस्ट आई है। अप्लाई डेट आपको हम बता दें 18 जुलाई से 7 सितंबर तक आप ये फॉर्म अप्लाई कर सकते हो। ऑलरेडी ये फॉर्म स्टार्ट हो गया है। सात जुलाई, 18 जुलाई से सात जुलाई, 7 सितंबर इसका लास्ट डेट है। जुलाई से आपका ये फॉर्म स्टार्ट हो चुका है और 7 सितंबर इसका लास्ट डेट है। एग्ज़ाम डेट की बात कर ले तो सितंबर या अक्टूबर में आपका एग्ज़ाम इसमें करवा लिया जाएगा, आपका एग्ज़ाम हो जाएगा। सितंबर और अक्टूबर में आपका एग्ज़ाम हो जाएगा। एज लिमिट आपको हम बता दें तो एज लिमिट इसमें कितना है, 18 से 25 साल आपकी इसमें एज लिमिट मांगी गई है। ओबीसी को 3 साल, जनरल ओबीसी को 3 साल एज में छूट मिलेगी और एससी और एसटी को 5 साल की छूट मिलेगी, जैसे अदर में मिलता है। आपकी एज काउंट किया जाएगा 7 सितंबर 2023 से। सैलरी इसमें 35,000 प्लस सैलरी इसमें रहेगी। और ये जो, ये जो जॉब है मर्चेंट नेवी भर्ती का, ये प्राइवेट जॉब है। ये जो शिप पे रहते हैं प्राइवेट, ये आपको कंपनी से कोई होने के बाद में जो कोई कंपनी आएगी आपको अगर हायर करती है तो आपको ये जॉब करना होगा। साल छः महीने जो भी होगा, इसमें सैलरी अच्छी मिलती है। और ये प्राइवेट जॉब है मर्चेंट नेवी की, ये प्राइवेट जॉब आपको शिप पे ही रहना है। अब पोस्ट वाइज आपको हम बता दें तो कितना किसमें वैकेंसी है और किसमें कितना क्वालिफिकेशन लगेगा। डेक सेटिंग के लिए आपका 306 पोस्ट है। अब 12वीं पास हो अगर आप तो ये फॉर्म आप भर सकते हो। और इंजन सेटिंग के लिए 219 पोस्ट है, इसमें सिर्फ ओनली टेंथ पास, अगर आप टेंथ पास हो तो आप ये फॉर्म भर सकते हो। श्रीमान में एक सौ बयासी पोस्ट है। और बारहवीं प्लस आईटीआई अगर आपके पास है तो आप ये फॉर्म भर सकते हो। इलेक्ट्रीशियन में आपका अट्ठानबे पोस्ट है, टेंथ प्लस आईटीआई इसमें भी लगेगा। और वेल्डर हेल्पर में आपका 456 पोस्ट है इसमें, और टेंथ प्लस सिर्फ इसमें टेंथ है, आईटीआई इसमें नहीं मांगा है। अगर आप टेंथ पास हो तो वेल्डर हेल्पर के लिए आप ये फॉर्म भर सकते हो। सबसे ज़्यादा वैकेंसी इसमें है 456 इसमें पोस्ट टोटल है।
हम मिस बॉय के लिए आपका 303 पोस्ट है, टेंथ पास, ओनली सिर्फ टेंथ पास हो आप तभी आप ये फॉर्म भर सकते हो, पास हो। और कुक के लिए आपका 272 पोस्ट है, टेंथ पास इसमें मांगा गया है। अब अब आपको बता दें इसमें syllabus क्या क्या रहेगा। तो इसमें आपका syllabus 100 क्वेश्चन रहेगा, आपका 100 मार्क का रहेगा और आपको 2 घंटे का इसमें टाइम मिलेगा। और इसमें नो नेगेटिव मार्क, इसमें आपका नेगेटिव मार्क नहीं है। और लैंग्वेज ऑफ एग्जाम 10+2 के ग्रेड पे आपका होगा। हाई स्कूल और इंटर के ही आधार पे आपका एग्जाम किया जाएगा। और इसमें हिंदी और इंग्लिश ऑप्शनल रहेगा, इसमें से जो आप चूज करोगे उसी के आधार पे आपका पेपर होगा। जीके का आपका इसमें 25 क्वेश्चन आएगा, साइंस से आपका इसमें 25 क्वेश्चन आएगा और इंग्लिश से आपका इसमें 25 क्वेश्चन आएगा और 25 क्वेश्चन इसमें रीजनिंग का आएगा। टोटल मिला के आपका 100 क्वेश्चन रहेगा, 100 मार्क का, और 2 घंटे आपको इसमें टाइम दिया जाएगा। और ये प्राइवेट जॉब है और जो शिप पे रहते हैं, जो काम वाम करते हैं उन्हीं का है ये। जैसे कोई कंपनी बाहर से आती है विदेश विदेश से, अगर आप लोग हायर करती है जो प्राइवेट में Merchant Navy में काम करते हैं, तो ये जो सैलरी है इसमें, इसका 2 गुना सैलरी आपको बाहर वाले मिलता है। जो अदर है इसमें अभी 35,000 है, तो मान के चलो पैंतीस सत्तर अस्सी हज़ार रुपये आपको प्लस सैलरी इसमें मिलेगी अगर आपको कोई कंपनी हायर करती है तो, क्योंकि ये प्राइवेट जॉब है Merchant Navy. अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें।